Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmaceutics में चैप्टर नंबर फाइव जो हम लोग पढ़ रहे थे pharmaceutical dosage form, है ना, और उसमें भी हम लोग पढ़ रहे थे topical preparation, जिसमें हमने ऑइंटमेंट पढ़ लिया था। बेटा फिर कह रहा हूं, अगर ऑइंटमेंट अच्छे से पढ़ लिया है तो क्रीम, क्रीम के बाद पेस्ट, पेस्ट के बाद जेल, ये बड़े अच्छे से समझ में आएंगे और इजी लगेंगे। और अगर ऑइंटमेंट अच्छे से नहीं पढ़ा है, नहीं समझा है, तो फिर सारे चैप्टर रटने जैसे हो जाएंगे, दिक्कत देंगे। ठीक है, तो क्रीम स्टार्ट करें। चलो, तो क्या होता है क्रीम? तो अगर हम इसकी बात करें क्रीम की, in pharmacy the term cream is used for external preparation. अगर हम फार्मेसी की बात करेंगे तो क्रीम का मतलब ऑब्वियसली बात है जो चीज बॉडी के बाहर लगाई जाएगी। creams आर विस्कस, ये गाढ़ी गाढ़ी होती हैं, सेमी सॉलिड, ना पूरी तरीके से सॉलिड ना पूरी तरीके से लिक्विड होती हैं। इमल्सन्स होते हैं, क्या होते हैं? इमल्सन्स फॉर एक्सटर्नल यूज। तीन प्रॉपर्टी इसकी। अब यहीं से बेटा क्वेश्चन बन जाएगा कि बताओ cream is not, is not क्या नहीं है। पहला बोला जाएगा विस्कस, ये पहला ऑप्शन हो गया। दूसरा ऑप्शन हो जाएगा सेमी सॉलिड, है ना, यही सब क्वेश्चन बनते हैं। तीसरा ऑप्शन हो जाएगा इमल्सन, इमल्सन भी है ये, ठीक है ना। अब इमल्सन मत पूछना क्या है, इमल्सन बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं। चौथा बोल देगा वो कि यहां से विस्कस, सेमी सॉलिड, इमल्सन और सेमी सॉलिड dosage form, और यहां लिखेगा सॉलिड dosage form. कोई भी लिख देगा, कुछ और चीज लिख सकता है। तो तुम्हें पता होना चाहिए कि इनमें से क्या चीज नहीं है। तो विस्कस भी है, सेमी सॉलिड dosage form भी है, इमल्सन भी है, बट क्या नहीं है, सॉलिड dosage form नहीं है। तो बेटा क्वेश्चन ऐसे बनते हैं, ठीक है ना। आगे आते हैं, क्वेश्चंस की भी आगे अलग से बाद में सीरीज चलाएंगे, बट अभी पहले सिलेबस खत्म कर लें। Okay, medicament can be dissolve और सस्पेंडेड इन creams. क्रीम के अंदर या तो दवाई खुला घोल दी जाती है या सस्पेंशन की फॉर्म में अंदर रहती है, ठीक है। सस्पेंशन समझते हो ना, सस्पेंशन तैरती हुई रहेगी, अब दिखाई नहीं पड़ेगी तैरती हुई क्योंकि सेमी सॉलिड होता है। A cream may be water in oil type, W in oil type और ऑयल इन वाटर टाइप, है ना, डिपेंड करेगा हम लोग बेस कैसा इस्तेमाल कर रहे हैं। बेस मतलब व्हीकल। अब ये सारे टर्म अगर ऑइंटमेंट पढ़ा है तो अब क्लियर होगा बेटा, इसलिए मैं बोल रहा हूं वहां से सारी टर्मोलॉजी क्लियर कर लेनी है ताकि यहां पे हम लोग फास्ट कर सकें। बेस पे डिपेंड कर रहा है, depending on the emulsifying agent use, ठीक है ना। हम लोग कौन सा इमल्सिफाइंग एजेंट इस्तेमाल कर रहे हैं या किस टाइप का बेस इस्तेमाल कर रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करेगा। A cream is always miscible with the continuous phase. जो कॉन्टिन्यूस फेज होगा क्या होता है, यहाँ पे कॉन्टिन्यूस फेज ऑयल है, यहाँ पे कंटिन्यूस फेज वाटर है। जो भी कुछ उसका कॉन्टिन्यूस फेज है, अगर मान लो वाटर इन ऑयल टाइप का है और उस क्रीम को मैं पानी में डाल दूं तो वो पानी में पूरी घुल जाएगी। और अगर ऑयल इन sorry water in oil type का है और उसे मैं ऑयल में डाल दूं तो वो ऑयल में पूरी घुल जाएगी, और ऑयल इन वाटर टाइप का है उसको मैं पानी में डाल दूं, पूरा घोल दूं तो पूरी घुल जाएगी। लेकिन अगर वाटर इन ऑयल टाइप को मैं पानी में डालता हूं तो तैरने लगेगी, वो उसके अंदर घुलेगी नहीं, ठीक है ना। किसके अंदर मिसिबल होती है ये बेटा सब क्वेश्चन है तुम्हारे, वन मार्क्स क्वेश्चन कि W in water type, sorry W in water नहीं, water in oil type, water in oil type cream is miscible with, ठीक है, water in oil type cream is miscible with water, oil, both oil and water. इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा तुम्हारे पास, बात समझना, ठीक है। तो ये सब छोटी छोटी चीजें हैं मगर मोटी मोटी चीजें हैं, पकड़ के चलनी है हमको। डेफिनेशन, तो according British pharmacopoeia creams are formulated to provide preparation that are essentially miscible with the skin secretion. तो क्रीम हमारी एक ऐसी सिक्रीशन है, इस टाइप का फॉर्मुलेशन है, हम इस टाइप की एक मेडिसिन तैयार कर रहे हैं बॉडी के ऊपर लगाने के लिए, जो हमारे एसेंशियली जरूर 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 मिसिबल हो जाए, घुल जाए स्किन के सिक्रीशन। हमारी स्किन है, स्किन के सिक्रीशन में क्या होता है, पसीना है, स्वीट, स्वीट ग्लैंड होती है, ऑयल होता है, सीबम होता है, तमाम तरह की चीजें निकलती रहती हैं, इसमें घुल जाए। जब इसमें घुल जाएगी तभी उसके शुरू होती हुई वो बॉडी उसके स्किन के अंदर पेनेट्रेट कर जाएगी। They are intended to be applied to the skin, ठीक है। जो, आ, क्रीम होती है वो इंटेंशन है उनका, उनको बनाया जाता है इस प्रकार से कि वो स्किन पे लगाए जाएं और सर्टन म्यूकस मेम्ब्रेन या कुछ खास म्यूकस मेम्ब्रेन में, म्यूकस मेम्ब्रेन कहां पाई जाएगी, मुंह के अंदर या अंदर क्या म्यूकस मेम्ब्रेन है, या फिर वेजाइना के अंदर जो मेम्ब्रेन पाई जाएगी, ठीक है, जहां पे भी बॉडी की कैविटी हमारी जैसे माउथ है और वेजाइना है, जो जहां पर क्या होता है, आ, सलाइवा या म्यूकस रहेगा, गीलापन रहता है, तो उसको कहा जाता है, वहां पे म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। फॉर प्रोटेक्टिव, वहां क्यों लगाई जाती है, क्योंकि क्रीम का काम क्या है, प्रोटेक्शन देने का। थेरेपेटिक और प्रोफाइलैक्टिक पर्पस, प्रोफाइलैक्टिक मतलब बचाव का कार्य के लिए, specially where an occlusive effect. फिर आगे ऑक्लूसिव इफेक्ट अब नहीं बताऊंगा, फटाफट कमेंट करो क्या होता है occlusive effect, what is the occlusive effect, बता चुका हूं मैं, फटाफट बताओ। इज नॉट नेसेसरी, तो यहां पर ऑक्लूसिव इफेक्ट नेसेसरी नहीं है, ऑइंटमेंट में था। याद आ रहा है बेटा, यही बातें हमें कवर करते हुए चलनी है। और अगर यहां तक आ गए हम लोग, फटाफट एक काम कर लो, इसको यहां पॉज करो, ऑइंटमेंट का जो तुमने छोटा सा नोट्स बना लिया होगा या मेरे नोट्स होंगे ना, उसको सामने रख लो, पॉइंट जहां तक बता चल रहा हूं कंपेयर करते हुए चलो। ये चारों चीजें कंपेयर करते हुए पढ़नी पड़ेंगी, ointment, this is cream, paste और जेल। इनको कंपेरेटिव पढ़ोगे ना कि किसमें क्या डिफरेंस है, तो चारों में डिफरेंस दिमाग में सेट हो जाएगा और आता है क्वेश्चन डिफरेंस वाला। एडवांटेज क्या है क्रीम क्या एडवांटेज मन से बना के ले सकते हैं। Gives prolong contact in their site of application, जहां पे लगा दिया जाता है वहां बहुत लंबे समय तक ये लगे रहते हैं। जब बहुत लंबे समय तक लगे रहेंगे तो लंबे समय तक दवाई क्या है उस पार्ट पर अंदर अपना इफेक्ट दिखाती रहेगी, ठीक है। Then any other pharmaceutical semi solid dosage form, ये सबसे लंबे समय तक रहती है किसी भी और सेमी सॉलिड dosage form के कंपैरिजन में।
Injured area can be dried quickly by creams, जहां चोट लगी होती है उस चो-, अ, चोट वाले एरिया को हम क्रीम लगा करके बहुत जल्दी सुखा सकते हैं। Then any other semi solid preparation, यहाँ सारी कंपैरिजन किससे हो रही है, semi solid preparation, semi solid preparation से, यानी कि ऑइंटमेंट है, क्रीम, अ, जेल है, पेस्ट है, इन सब चीजों से। Non irritating when applied to skin, skin पे जनरली इरिटेट नहीं करती है ये। इजीली वाटर वॉशेबल, पानी से धुल जाती है, इजी टू वाइप अवे, और आराम से हम इसे पोंछ सकते हैं, कपड़े से पोंछ सकते हैं। लेस ग्रीसी, ऑइंटमेंट हमने देखा था ग्रीस आ रहा था बहुत ज्यादा, कंपेयर टू ऑइंटमेंट, ऑइंटमेंट के कंपैरिजन में लेस ग्रीसी होता है। Easy to spread on the skin surface, skin के सरफेस पे हम आराम से इसे फैला कर हल्का सा ले लो, ऐसे पूरे में फैल जाता है। बात समझ में आ रही है? Okay. Disadvantage, stability is not good as ointment. Ointment की जितनी स्टेबिलिटी है उसके मुकाबले में इसकी उतनी स्टेबिलिटी नहीं है, उतना स्टेबल नहीं है, जल्दी खराब हो जाएगा। मतलब ऑइंटमेंट की एक्सपायरी अगर दो साल की है तो इसकी डेढ़ साल या अठारह महीने की रहेगी। क्लियर हुआ? They are less hydrophobic. Less hydrophobic मतलब मोर हाइड्रोफिलिक, लेस हाइड्रोफिलिक मतलब मोर हाइड्रोफिलिक। ये बेटा टर्म्स है, मैं फिर कह रहा हूं टर्मिनोलॉजी बहुत ज्यादा है यहां पर। हाइड्रोफोबिक मतलब पानी से भागने वाला, हाइड्रोफिलिक मतलब पानी को पसंद करने वाला, जो पानी में घुल जाए एक तरह से, हम यूं कह सकते हैं, ठीक है। तो ये ज्यादा हाइड्रोफिलिक है, और हमने लास्ट टाइम पढ़ा था जो मोर हाइड्रोफिलिक होते हैं उनके अंदर कंटेमिनेशन, बैक्टीरिया वगैरह जल्दी या फंगस वगैरह जल्दी लग सकता है। Then other semi solid preparation, तो ये लेस हाइड्रोफोबिक है, इसीलिए risk of contamination is high, जल्दी खराब हो सकता है ये, ठीक है। एलर्जिक रिएक्शन की संभावना है। Poor permeability of some drugs through the skin, ठीक है ना। कुछ ड्रग्स जो होती हैं उनकी परमेबिलिटी क्या होती है, पुअर हो जाती है क्रीम में, क्रीम में जब उसको हम लोग यूज करते हैं तो। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये कुछ इसके डिसएडवांटेज हैं, और डिसएडवांटेज तो मैं कहूँगा अगर तो मन से बना के भी थोड़ा बहुत लिख सकते हो, ठीक है ना। थोड़ा सा अगर दिमाग लगा लोगे, जैसे एलर्जी सब में लगता है करके, ठीक है ना। अब इसको तुम कंपेयर करा दो किससे, टैबलेट से, सिरप से, टैबलेट के मुकाबले उतने अच्छे नहीं है, ठीक है, क्योंकि टैबलेट ज़्यादा स्टेबल है, कैरी करना आसान है, यूज़ करना आसान है, ठीक है ना। गिर जाए, जैसे क्रीम लगाई पूरी पिचक गई, गिर गई तो ख़राब हो जाती है, लेकिन टैबलेट हमारी ख़राब नहीं होती। तो इस टाइप से कई सारे कंपेरिजन कर सकते हो। आइडियल प्रॉपर्टी बता सकते हो कि इरिटेंट नहीं होना चाहिए, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, इरिट-, इरिटेट नहीं करना चाहिए, नॉन इन्फ्लेमेटरी होना चाहिए, रैशेस वगैरह नहीं क्रिएट करना चाहिए, ये तो कॉमन से हो गए, सब में बता सकते हो। ऑइंटमेंट में, क्रीम में, जेल में, सब में लिख सकते हो ये तीनों point. Its viscosity should be low enough to permit easy spreading. उल्टा चल रहा हूं मैं, ऊपर से नीचे नहीं आ गया, नीचे से ऊपर जा रहा हूं मैं, ठीक है। इसकी विस्कोसिटी इतनी होनी चाहिए टू परमिट इजी स्प्रेडिंग, कि आराम से स्प्रेड, स्प्रेड का मीनिंग लिख लो फैलना, जब हम हाथ में लगाएं तो आराम से फैल जाए, इतना, इतना ही गाढ़ा हो, बहुत ज्यादा गाढ़ा नहीं चाहिए हमें। इट शुड बी पेनिट्रेट, मतलब घुस जाए, छेद करके घुस-, छेद करके घुस जाए अंदर, छेद नहीं करेगा फिलहाल, छेद के अंदर घुस जाए। छेद कहाँ पे, ये हमारे जो बाल हैं, इनके जो पोर्स वगैरह हैं, स्किन में जो छेद है उसके अंदर घुस जाए। It should penetrate the epidermis. Epidermis पता है ना, स्किन पढ़ लिया अच्छे से, स्ट्रक्चर, सबसे ऊपर के स्ट्रक्चर को एपिडर्मिस कहते हैं।
इट शुड पढ़ लिए हो ना, ऐसी पढ़ लो भाई, अगर ये सारे टर्म्स नहीं पता है तो फिर कहोगे सर कि आप तो कुछ बता ही नहीं रहे हो। अब बता बेटा, एपिडर्मिस वगैरह सब बायो का पढ़ा हुआ पहले भी बता चुका हूँ मैं, इवन जो पहला लेक्चर था वहां पे भी लिया हुआ है, ठीक है। जिन बच्चों ने पढ़ लिया अच्छी बात है। Penetrate the epidermis via natural opening, जो नेचुरल ओपनिंग होती है उसके थ्रू अंदर चला जाए। और it should liquefy at body temperature, मतलब अगर हल्का फुल्का गाढ़ा भी है तो जैसे ही हम बॉडी पे लगाएं तो बॉडी का टेम्परेचर कितना, 37 डिग्री सेंटीग्रेड, और उस पर लगते ही ये फैल जाए, जैसे गर्म करते पिघल जाती है चीज, तो वैसे ही उस पर लग के फैल जाए। कई बार देखा होगा तुमने कुछ creams होती हैं जैसे हाथ में लगाया तो फैलने लगती हैं, ऐसा लगता है कि यार ये तो चारों में फैल गया, हमने तो हमको लगा इतने एरिया में लगेगी नहीं, तो हमने थोड़ी ज़्यादा क्रीम ले ली, लगा लिया, वो मोटी सी परत लग गया, थोड़ी देर में हमने क्या देखा चारों तरफ फैल रही है वो। होता है ऐसा बेटा, पढ़ लो। देखो यहां पर एक चीज मैं बता दूं, शुरुआत से पढ़ना, स्टार्टिंग से, इसीलिए कहा जाता है। इसके ऊपर एक बारी मैं कभी ना कभी बात करूंगा, इसके ऊपर वीडियो डालूंगा कि कुछ चीज़ें होती हैं पढ़ाई को लेकर के जो फॉलो करनी होती हैं, उसके बिना काम नहीं होता है। कुछ बच्चों को दिक्कत है, उसको लेकर मैं डिस्कस करूंगा कभी ना कभी, ठीक है ना। स्टार्टिंग से पढ़ने से क्या मतलब होता है, अब यहाँ पे कितने टर्म थे, लिक्विफाई, ठीक है, एपिडर्मिस, पेनेट्रेट, ये सब हम कभी ना स्प्रेडिंग, ठीक है, नॉन टॉक्सिक, नॉन इरिटेंट, ये सब कहीं ना कहीं चीज़ें हम लोग कभी ना कभी डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं और फोकस करते हुए आ रहे हैं, लास्ट मोमेंट पे आप लोग, जो बच्चा लास्ट मोमेंट पे वीडियो देखता है उसको लगता है कि अरे सर ने तो कुछ बताया नहीं इसका मीनिंग, सर ने तो बोल दिया, हमने पहले पढ़ा दिया है। अगर मैं सबके सब कुछ वापस से पढ़ाने लग जाऊंगा तो लेक्चर फिर बहुत लेंदी हो जाएगा, ठीक है। आ जाओ इधर पे, अब फटाफट खत्म करते हैं इसको। अब difference between cream and ointment again एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेंगे, पढ़ के जाएंगे इसको, ठीक है। तो आओ देखें, contain more than 50% hydrocarbons and less than 20% water. Ointment के अंदर ग्रीसी होता है तो हाइड्रोकार्बन ज्यादा है। Contain less than 50% hydrocarbon and more than 20% water. Cream के अंदर पानी थोड़ा ज्यादा होता है। थिकर कंसिस्टेंसी, थोड़ा सा मोटा होता है, गाढ़ा होता है। लाइट कंसिस्टेंसी, ये क्रीम इसके कंपैरिजन में, ऑइंटमेंट के कंपैरिजन में थोड़ी सी हल्की होती है। मतलब इतनी तुम ऑइंटमेंट ले लो और इतनी ही तुम क्रीम ले लो, है ना। तुमने ट्यूब से, ट्यूब से इतनी क्या निकाली है ना, सपोज ये ट्यूब है, बनाए ट्यूब सही बन जाएगा, चलो बन तो सही गया। मान लो ये एक ट्यूब है और यहीं पर, और ये तुमने इसके अंदर से क्या निकाल ली, ये क्रीम है, और इतनी ही, आ, ये ऑइंटमेंट है, और इतना ही ऑइंटमेंट तुमने यहां निकाला। तो दोनों को अगर तुम गौर से देखोगे तो ये थोड़ा सा मोटा भारी होगा, उतनी एरिया का ये थोड़ा सा हल्का होगा, ठीक है ना, लाइट होता है ये। Difficult to spread over large surface area, बड़े सरफेस एरिया पे मतलब हम लगाना तो ज्यादा ऑइंटमेंट लगाना पड़ता है, क्रीम हल्की से ले लो फैल जाती है पूरे में। Easy to spread over large surface area. Greasy है, ये तो सबको पता होगा, ये नॉन ग्रीसी है, ये तो याद हो गया होगा। Stay longer on the surface of skin, ये स्किन के सरफेस से लंबे समय तक रहता है, ये लंबे सूख जाती है बहुत जल्दी, ठीक है ना। अब देखो जो आसान आसान लगते हैं, ये हाथों पे फैला के लगाना मुश्किल होता है, ठीक है, वो आसान होता है, ग्रीसी होता है, नॉन ग्रीसी होता है, लंबे समय तक स्किन पर रहता है, कम समय तक रहता है। प्रीफर्ड फॉर ड्राई स्किन, इसका उल्टा कर दो ऑयली स्किन के लिए, है ना। डॉक्टर कहता है <coughs> जैसे मान लो कोई मेडिकामेंट है, एक ही दवा है, और कई बार ऐसा होता है ना, तुम लोगों ने देखा होगा कि एक ट्यूब था दर्द वाला, ठीक है, और एक पे लिखा है ऑइंटमेंट, एक पे लिखा है क्रीम, ठीक है, और एक ने लगाया तो उसको तो हो गया फायदा, दूसरे ने लगाया, दूसरे ने लगाया तो उसको हो गया प्रॉब्लम थोड़ी सी। क्यों हो गई? क्योंकि स्किन का अंतर था, ऑयली स्किन के लिए ये बेटर होती है और इस वाली स्किन के लिए ये बेटर होती है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? ठीक है, आगे आते हैं। स्लो ऑनसेट ऑफ एक्शन, इसके बहुत धीमे धीमे काम शुरू करता है। रैपिड ऑनसेट ऑफ एक्शन, तुरंत लगेगा, तुरंत घुसेगा स्किन के अंदर, अपना काम चालू कर देगा। Not easily washed off, greasy होता है, जल्दी छूटेगा नहीं, तो ग्रीसी से ये लिंकअप कर लोगे, ठीक है ना, ये इजीली छूट जाएगा। स्लोअर एब्जॉर्ब्ड, रैपिडली एब्जॉर्ब्ड, तो ये जब जल्दी एब्जॉर्ब होगा तभी तो जल्दी एक्शन देगा। तो लिंकअप करके पढ़ेंगे, हम दिमाग से पढ़ेंगे, लकीर का फकीर नहीं बनेंगे, ठीक है, कि टीचर ने जो पढ़ा दिया बिल्कुल वैसे रट्टा मार लो ना, चीजों को लिंकअप करेंगे, थोड़ा सा अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। आगे आते हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ क्रीम। क्रीम को क्लासिफाई करने का सेम तरीका है, classified on the basis of basis, जैसे कि हम लोगों ने वहां किया था ऑइंटमेंट में, ठीक है, according nature and type of emulsion, oil in water type है या वाटर इन ऑयल टाइप है, सेम वैसा ही। देन अच्छा, ये क्लासिफिकेशन ऑफ क्रीम है और बेस, बेस की बारी आएगी, बेस की बात नहीं। क्रीम को हम लोग अकॉर्डिंग बेसिस के आधार पर कर सकते हैं कि ऑयल इन वाटर टाइप है या वाटर इन ऑयल टाइप का है, कॉस्मेटिक क्रीम है कि नॉन कॉस्मेटिक है, मेडिकेटेड क्रीम है। कॉस्मेटिक होती है ना जो ब्यूटी प्रोडक्ट के तौर पर लगाई जाती है, एक होती है दवाई वाली क्रीम। हम उसके फंक्शन के आधार पर कि क्लींजिंग एक्शन है, फाउंडेशन एक्शन है, मसाज किस पर्पस से इस्तेमाल हो रहा है, उसके आधार पर इसको क्लासिफाई कर सकते हैं। अकॉर्डिंग कैरेक्टरिस्टिक कि कोल्ड क्रीम है कि वेनिशिंग क्रीम है कि कौन सी क्रीम है, उसके आधार पर क्लासिफाई कर सकते हैं। और कुछ अदर creams होती हैं, ठीक है। फटाफट थोड़ा सा हम लोग इसको पढ़ लें। तो oil in water emulsion type cream की अगर हम बात करें तो सिंपल सी बात है, देखो इसमें लिखना है क्या, disperse phase oil, continuous phase water. कौन नहीं जानता इसको? ऑयल इन वाटर में ये वाटर बता फटाफट क्या हो गया, कंटिन्यूअस फेज। ऑयल क्या हो गया, डिस्पर्स फेज। पढ़ चुके ना इमल्सन में, लो इसमें कोई याद करना था ही नहीं। They are less greasy, less greasy ointment है और क्रीम है तो ऑइंटमेंट से कम ग्रीस होगा। क्रीम ऑइंटमेंट, अभी दो ही, ऑइंटमेंट को दिमाग में रख लो, क्रीम को यहां चलाओ, ठीक है, कंफ्यूजन मत पैदा करना। And more easily washed off, ठीक है भैया, क्यों? क्योंकि वाटर क्या है यहां पर, वाटर क्या है, कंटिन्यूअस फेस है, तो लेस ग्रीसी होगा, इजीली धुल जाएगा। पढ़ चुके हैं पहले, बोलो ऑइंटमेंट में। एग्जाम्पल फ्लूसिनो, फ्लूसिनोलोन एसिटोनाइड क्रीम और वेनिशिंग क्रीम, फाउंडेशन क्रीम, ठीक है, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा जिक्र अभी आगे करेंगे। Now water in oil type, इसके अंदर कंटिन्यूअस फेज यानी ज्यादा मात्रा में कौन होगा, ऑयल होगा। तो disperse phase water, continuous phase oil.
मोर डिफिकल्ट टू हैंडल, चिपक जाता है ये कपड़ों वपड़ों में या शरीर पे। मॉइस्चराइजिंग या कोल्ड क्रीम होती है, देखा चेहरे पे चिपक के रह जाती है, चिकना चिकना काला चेहरा हो जाता है ना, लोग कोल्ड क्रीम आजकल इस्तेमाल नहीं करते हैं लड़कियां, क्यों? कोल्ड क्रीम लगाओ तो चेहरा कैसा होता है, विंटर क्रीम में जो लगता है चिकना चिकना काला पड़ जाता है चेहरा, ठीक है। Cleansing lotion, cleansing cream, cleansing milk, cold cream और मॉइस्चराइजिंग क्रीम या कोल्ड क्रीम, ये तमाम मॉइस्चराइजिंग क्रीम कह लो या कोल्ड क्रीम कह लो, ये तमाम क्या है, वाटर इन ऑयल टाइप है। क्लियर है। Cosmetic cream, all cream except medicated cream, जैसे कि अपनी डिक्लोफेनिक क्रीम आती है दर्द निवारक वाली, तो वो मेडिकेटेड क्रीम हो गई। अपना कोई फेयर एंड लवली आ गई, ये कौन सी होगी, कॉस्मेटिक क्रीम हो गई, ठीक है ना। तो मेडिकेटेड, मेडिकेटेड क्रीम में क्या है, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट मौजूद होता है। एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट मतलब ऐसा एक केमिकल होगा जो हमारी बॉडी पर इफेक्ट डालता है, उसको हम एपीआई कहते हैं। एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बहुत पहले पढ़ चुके हैं इसको हम लोग। कौन कौन है? Cetrimide cream used as antiseptic, zinc oxide cream used as astringent, hydrocortisone cream used to treat rashes. Rashes पड़ जाते हैं जब बच्चों को, बच्चों को कहीं पे गले में या जांघों पर रैशेस, रैशेस पड़ जाते हैं, उस क्रीम के ऊपर देखना हाइड्रोकॉर्टिसोन लिखा होगा, स्टेरॉइड होता है, ठीक है ना। नाउ अकॉर्डिंग फंक्शन क्लीन कर रहा है कि फाउंडेशन, फाउंडेशन होता है ना कि हम एक क्रीम लगाते हैं, मेकअप से पहले एक क्रीम लगाई जाती है, वो फाउंडेशन क्रीम होती है, उसके ऊपर जब क्रीम लगाई जाती है तो उसका हमारे चेहरे के ऊपर इफेक्ट बहुत ज्यादा खराब नहीं आता है, तो हमारा उसका जब वापस मेकअप उतारते हैं तो इजिली उतर जाता है। Other cream, all purpose cream, general creams, night cream, massage cream, night cream वगैरह होती है जिनकी बॉडी बहुत ज़्यादा ड्राई होती है तो डॉक्टर कहता है रात को नहाने के बाद इसको पूरी बॉडी पर लगा लो, बॉडी आपकी वेट बनी रहेगी। स्किन प्रोटेक्टिव क्रीम, तो ये अदर creams हैं। तो इस टाइप से हम लोग मोटा मोटा according nature, oil in water, water in oil, cosmetic और मेडिकेटेड, मोटा मोटा करोगे तो इतना करना, ठीक है ना, बाद बाकी आगे लिख सकते हो। चलें आगे। चलो भैया, अब उसके अंदर जो हमने उदाहरण पढ़े कुछ, उनको हम देख भी लें क्या क्या है। कोल्ड क्रीम क्या होती है, ठीक है, कभी आगे दो नंबर में बताओ कोल्ड क्रीम क्या है। तो it is water in oil emulsion cream, ये इमल्सन क्रीम है, water in oil emulsion cream है, कोल्ड क्रीम मार्क कर लेंगे। Which when applied to skin, जब स्किन पे लगाते हैं अ कूलिंग इफेक्ट, एक कूलिंग इफेक्ट आता है, ठंडा सा लगता है, कुछ क्रीम लगाना बड़ा ठंडा सा लगता है। Is produced due to slow evaporation of water present in the emulsion. अब ये क्वेश्चन बन सकता है, तो cooling effect is due to evaporation of oil, evaporation of medicine, evaporation of water, ठीक है ना। तो पानी धीरे धीरे उड़ता है उसके अंदर से, तो पानी उड़ने की वजह से क्या होता है, चलो आते हैं थोड़ा सा क्लास इलेवेंथ में। एवोपरेशन, जरा बताओ जब पसीना सूखता है तो हमको ठंडा क्यों लगता है? देखें जरा, बस वही चीज है, पानी जब यहां लगता है, पानी जब उड़ता है तो हमको ठंडा लगता है। जिस तरीके से पसीने के उड़ने से ठंडा लगता है, ठीक वैसे ही जब पानी उड़ता है यहां से तो ठंडा लगता है। इसको कमेंट करके बताओ, देखें जरा कौन जानता है। जो कमेंट करेगा उसको मैं आंसर भी दे दूंगा।
ठीक है, कि बताओ एवोपरेशन होने से हमें ठंडा ठंडा क्यों लगता है। Okay, cold cream are oil in water type emulsion, but, uh, after application on the skin, okay, अब है क्या एक्चुअल में क्या होती है ये ऑयल इन वाटर टाइप होती है, ठीक है। वैसे तो क्या है it is water in oil बोल दिया, फिर यहाँ पे ऑयल इन वाटर बोल दिया, अब कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी, क्या सर गलत लिख दिया, क्या गलत नहीं लिख दिया। जब ये है ट्यूब के अंदर भरी हुई है तो ऑयल इन वाटर टाइप की है, जब ट्यूब के अंदर भरी है तो ऑयल इन वाटर टाइप की है। लेकिन जब हमने इसको अप्लाई कर दिया स्किन के ऊपर, लगा दिया हमारी स्किन पे, तो धीरे धीरे पानी उड़ गया, पानी उड़ गया तो ऑयल की मात्रा ज्यादा हो गई, ऑयल की मात्रा ज्यादा होगी तो एक टर्म आता है क्या, फेज इन्वर्जन। याद आया, याद आया? तो फेज इन्वर्जन हो गया, तो water in oil type emulsion बन गया। अब ये मजा आ रहा है, मजा आ रहा होगा जिन बच्चों को जिनको पूरा ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा पहले जो पढ़ा दिया है, ठीक है, ओके। खैर आ, इसका मैं बता दूं, अब परेशान हो जाओ, हो चुके होगे तुम लोग। ये बेटा कुछ नहीं है, ये होता है जब हमारी बॉडी की, जैसे हमारी स्किन है ना यहाँ गर्म है, तो जब यहाँ से पानी उड़ता है या पसीना उड़ता है तो यहाँ की गर्मी को लेकर उड़ जाता है, इस पर्टिकुलर पार्ट की हीट को लेकर उड़ता है, उस हीट की वजह से ही वो एवोपरेट हुआ है। तो यहाँ पे हीट कम हो गई आजू बाजू के इलाकों से, तो यहाँ पे हमें ठंडा ठंडा लगता है। बस इतनी सी बात है, फिजिक्स थी इसके अंदर, है ना, एवोपरेशन था। एवोपरेशन तो यहाँ आंसर भी यहाँ मौजूद है, एवोपरेशन। हीट एवोपरेशन क्यों होता है? क्योंकि गर्मी लगती है, गर्मी लगने की वजह से यहाँ की जो हीट होती है वो चली जाती है, ठीक है। आगे आते हैं, अब एक फॉर्मूला है छोटा सा एग्जांपल के तौर पे, व्हाइट बीज वैक्स ले लो, मिनरल ऑयल ले लो, लुब्रिकेंट के तौर पे डिस्टिल वाटर ले लो, बोरेक्स बफर ले लो और परफ्यूम ले लो। ये क्वांटिटी याद रहना यार है, ये कॉम्बिनेशन बना करके एक फॉर्मूला दे सकते हो। क्वांटिटी मन से बना देना 20, 50, 28, 8, अब एग्जैक्ट याद नहीं रहती है, जिन बच्चों को रह जाए बहुत अच्छी बात है। कुछ बच्चों की मेमोरी बहुत शार्प होती है, एक बार में पढ़ लेते तो लंबे समय तक याद रहती है, ठीक है। अदरवाइज फॉर्मूले में एक एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हो कि form, uh, example of a formula of a cream, इस तरह लिख करके, और देना चाहो तो कुछ लिख देना, अगर ना याद रहे तो हमेशा बोलता हूं मैं कौन चेक करने आ रहा है <laughs> लेकिन कोशिश करना सही सही लिखो, ठीक है, ओके। ये जो वैल्यू होती है ना, ये तो लिख सकते हो मन से बना करके, ओके। क्लींजिंग क्रीम की बात करें, क्लींजिंग बात ही रहा है, साफ सफाई करने वाली cream. Cleansing creams are use to remove facial makeup, clean करना है, फेशियल चेहरे के मेकअप को हटाना है, and to improve the appearance of skin, चेहरे के मेकअप को हटा करके चेहरा साफ करना है। It is use to remove grime. Grime क्या होता है, या ग्राइम कह लो, मैल की मोटी परत। अगर मैल की कई बार मोटी परत चढ़ जाती है ना, कई बार देखा लोगों की गर्दन बड़ी काली काली सी हो जाती है, ठीक है, तो उसको ग्रिम बोलते हैं। सीबम, ऑयली सिक्रेशन, चेहरा चिकना चिकना सा है, मेरा ये बहुत ऑयली फेस है, शायद यहाँ चमक मारता होगा जब वीडियो बनती होगी, मारता है चमक, कमेंट करके बताना, ठीक है। और सीबम ऑयली सिक्रेशन है ना, यहाँ पे ऑयल रहता है तो ये चमक मारता है, मैंने कई बार नोटिस किया है, शायद तुम लोगों ने भी नोटिस किया हो।
एंड अदर सिक्रीशन, और कुछ और भी सिक्रीशन होते हैं जो स्किन से निकलते रहते हैं। खैर, डेड सेल्स होते हैं, डेड सेल तो मैल ही होता है हमारा, ठीक है, एंड अप्लाइड मेकअप। तो इन सब चीजों को रिमूव करने के लिए ये क्लींजिंग क्रीम का इस्तेमाल होता है। पेप्सिन, पेप्सिन हार्मोन वो होता है ना, क्या एंजाइम होता है, added to cleansing cream to make the facial skin smooth, है ना। इससे क्या होता है, ऊपर का जो डेड वेड होता है चीजें एंजाइम खा खू के उसे अलग कर देता है, फिर स्मूथनेस एक स्किन निकल के बाहर आती है। क्लींजिंग क्रीम की दो टाइप की हो सकती हैं, बीस वैक्स बोरेक्स टाइप या इमल्सिफाइड टाइप। इमल्सिफाइड वाली हो सकती है जिसमें बीस, बीस वैक्स बोरेक्स का हमने इस्तेमाल किया हो। It is oil in water type, ठीक है, of emulsion in which high percentage of mineral oil, mineral oil का बहुत ज्यादा मात्रा होती है। This mineral oil help in imparting cleansing property. यही जो मिनरल ऑयल होता है इसी की हेल्प से क्या होता है, इसके अंदर क्लींजिंग प्रॉपर्टी आती है। Phase inversion take place due to evaporation, यहाँ पे फेज इन्वर्जन भी होता है of water after the cream are rubbed on the skin. इस क्रीम को बहुत देर रब किया जा रहा है तो पानी उड़ जाता है, तो फेज इन्वर्जन हो जाता है, ठीक है ना। ऑयल इन वाटर से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, वाटर इन ऑयल टाइप में। क्लियर है। The phase inversion that is water in oil type help in imparting the cleansing action. अब जो फेज इन्वर्जन हो रहा है वाटर इन ऑयल टाइप, ये क्या कर रहा है, क्लींजिंग एक्शन को परफॉर्म करवाता है। अगर फेज इन्वर्जन नहीं होगा तो क्लींजिंग एक्शन भी नहीं हो पाएगा। क्लियर है, ओके। एक फॉर्मूला दे दिया यहाँ पर, मिनरल ऑयल, ठीक है, देन आइसोप्रोपाइल मिरिस्टिकेट लुब्रिकेंट और इमोलिएंट की तरह हेल्प करता है, देन एसिटोग्लिसराइड लस्टर के लिए, पेट्रोलियम जेली लुब्रिकेंट के लिए, बीस वैक्स इमोलिएंट है, बोरेक्स बफर है, वाटर व्हीकल है जिसके अंदर घोल रहे हैं, प्रिजर्वेटिव होते हैं, कुछ परफ्यूम होते हैं, मिला करके बना दी अपनी क्रीम हम लोगों ने, ठीक है। लिक्विफाइंग क्रीम ये क्या होती है, a type of cream consist of mixture of oil and water. वहां मिनरल ऑयल था, याद करना, पहले वाले में क्या था, मिनरल ऑयल, यहां पर क्या है, oil and water, which are translucent in nature. Translucent तीन टर्म होते हैं, ओपेक, फिर एक टर्म क्या होता है, ट्रांसल्यूसेंट, याद आ गया कुछ बच्चों को, गुड, और एक होता है ट्रांसपेरेंट, याद आया, ठीक है ना। ओपेक मतलब जिसके आर पार हम नहीं दे सकते हैं, ट्रांसल्यूसेंट मतलब धुंधला सा दिखता है, आर पार अच्छे से नहीं दिखता, और ट्रांसपेरेंट जिसमें बिल्कुल आर पार दिख जाता है। तो ये कैसी है, ट्रांसल्यूसेंट टाइप की है, पूरा आर पार नहीं दिखता बट हाँ दिखता है। They are anhydrous cream with, ये एनहाइड्रस हैं विद थिक्सोट्रॉपिक कैरेक्टर। कमेंट करें थिक्सोट्रॉपिक, मैंने समझाया था लास्ट में, ऑइंटमेंट ने समझाया था, ठीक है ना, अब नहीं बताऊंगा मैं। They have thixotropic character, that is they liquefy when applied on skin. ये लिक्विड हो जाते हैं, ठीक है, जब लगा रहे हैं, ताकत लगा रहे हैं, ताकत लगाने से ये सॉलिड से लिक्विड बनना स्टार्ट हो जाते हैं, दैट इज थिक्सोट्रॉपिक प्रॉपर्टी। ताकत लगा दो तो कोई चीज सेमी सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है, फेज बदलना स्टार्ट हो जाता है। फॉर्मूला लिख लो, मिनरल ऑयल है, पेट्रोलेटम है, ओजोकेराइट वैक्स है, एक वैक्स, एक प्रकार की वैक्स है, प्रिजर्वेटिव और परफ्यूम, ये तो याद ही रहेंगे, प्रिजर्वेटिव परफ्यूम। मेन चीज मिनरल ऑयल डाल दो, पेट्रोलेटम डाल दो, खत्म कहानी।
क्लियर है? नाउ द वैनिशिंग क्रीम और फाउंडेशन क्रीम। वैनिशिंग, वैनिश का मतलब वैनिश की हिंदी लिख लो, वैनिश, वैनिश, वैनिश एक पाउडर भी आता है कपड़ों का, वैनिश देखा है? वैनिश मतलब गायब हो जाना, दाग गायब हो जाते हैं, दैट इज कॉल्ड वैनिश, ठीक है। तो वैनिशिंग क्रीम, फाउंडेशन क्रीम ये अलग है, ये अलग है। फाउंडेशन होता है जो मैंने बताया था, चेहरे पे पहले लगाते हैं, वैनिशिंग जो गायब कर दे, क्या गायब करेगा आओ देखें। These are applied to the face to provide smooth emollient base, ठीक है ना। ये चेहरे पर लगाए जाते हैं जिससे कि एक स्मूथ, स्मूथ तो पता ना, नरम मुलायम सा emollient base for the application of facial makeup. इसको वैनिशिंग क्रीम को लगाते हैं जिससे कि एक बेस तैयार हो सके, सॉरी हाँ एक बेस तैयार हो सके। ये है, सॉरी ये है उसका, आ, इसका फाउंडेशन क्रीम का, ठीक है। ये किसका है? फाउंडेशन क्रीम का है। कि हम एक बेस तैयार कर सकें for the application of facial makeup, makeup लगाने के लिए हम लोग एक बेस तैयार कर सकें, ठीक है। Foundation cream act as a skin protective, ये स्किन को प्रोटेक्ट करके रखती हैं हार्मफुल केमिकल से जो कि मेकअप वाले उसमें पड़े होते हैं। Prevent the damage caused by the environmental factor like sun, wind and dirt. Plus साथ साथ में जो एनवायरमेंटल फैक्टर हैं उससे भी हमें बचा, बचाता है कौन? Foundation cream. अच्छा ये उल्टा हो गया क्या? नहीं, ठीक है, हम्म, एक मिनट, एक मिनट, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे देखो वैनिशिंग क्रीम और फाउंडेशन क्रीम, तो यहाँ पर वैनिशिंग क्रीम का एक फॉर्मूला दे रखा है, stearic acid, potassium hydroxide, water, glycerine और perfume. Foundation cream, lanolin wax, stearic acid, water. तो ये फॉर्मूला तुम्हें याद रखना कोई जरूरी नहीं है, मैंने एक दे दिया, अगर जो बच्चे याद करके देना चाहते हैं वो याद करके फाउंडेशन क्रीम का एक फॉर्मूला दे सकते हैं, ठीक है, वैनिशिंग क्रीम का एक फॉर्मूला दे सकते हैं। कुछ बच्चों की चाहत है और चाहत बुरी नहीं होती है कि मेरे को तो 80 में से 80 लाने हैं, तो देखो बेटा मेरे को तो उस हिसाब से पढ़ाना है, जो बच्चा इसके लिए फाइट कर रहा है मेरे को उसके लिए उसको भी पढ़ाना है। और सबसे बड़ा मुद्दा मेरा ये तो ये लाना तो बच्चे के हाथ की बात है, लेकिन कोई भी बच्चा फेल ना हो ये कोशिश मेरी रहती है, तो उसकी वजह से मैं बीच बीच में चीज़ें बताता रहता हूँ चीज़ों को, ठीक है। तो कुछ जो एक्स्ट्रा लगता है तुम लोगों को स्किप कर दो, तुम्हें लगता है नहीं यार ये नहीं पढ़ेंगे हम, उसे स्किप कर दो। लेकिन जो बच्चा यहाँ के लिए फाइट कर रहा है वो आगे अपनी पढ़ाई के कैरियर, अ, पढ़ाई की फील्ड में ही अपना कैरियर बनाएगा, तो फिर उस बच्चे के लिए मेरे को पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है ना, क्योंकि सब बच्चे मेरे लिए एक समान है, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है। तो ये बच्चे छोड़ सकते हैं जिनको लगता है कि यार ये बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा है, हम नहीं पढ़ेंगे, छोड़ सकते हैं। जो बच्चे चाहते हैं नहीं मेरा आधा नंबर भी नहीं कटे, वो लोग याद करें इसे। और जब भी आता है, मान लो आ गया कभी वैनिशिंग क्रीम के बारे में या फाउंडेशन क्रीम के बारे में, तो दो लाइन लिख करके उसका एग्जाम्पल दे दें ये, ठीक है।
आगे आते हैं moisturising cream. These creams are designed, moisturising नाम ही बता रहा है, मॉइस्चराइज करता है एक तरह से, हमारी नमी बरकरार रखेगा। Moist, uh, design to be left on the skin, skin के ऊपर ये पड़ी रहती है, left on the skin and occlusive layer. आगे ऑक्लूसिव वर्ड देखा, सबसे पहले कराया था मैंने ऑइंटमेंट में, ऑक्लूसिव। एक ऑक्लूसिव लेयर, प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है of these cream, slows the rate of trans epidermal water loss. इससे क्या है, एपिडर्मल, ट्रांस एपिडर्मल, एपिडर्मल यानी अंदर का पानी एपिडर्मिस को क्रॉस करते हुए जो बाहर को निकलता है, उस लॉस को ये रेट को बहुत कम कर देता है। Thus having a moisturizing effect and hence prevent the dry condition of the skin. इस प्रकार ये मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट देता है, ये खुद पानी नहीं दे रहा है, स्किन के पानी को उड़ने से रोक रहा है। बात समझ में आया? ये मार्क कर लेना, मॉइस्चराइजिंग क्रीम खुद मॉइस्चराइज नहीं कर रही है बल्कि स्किन के पानी को उड़ने से रोक रही है। क्लियर है? Slow the rate of trans epidermal water loss. यही सब छोटे छोटे मोटे क्वेश्चन आ जाते हैं। आगे देखते हैं क्या है, नाइट एंड मसाज क्रीम। क्या होता है ये नाइट एंड मसाज क्रीम? हम सबको पता है, नाइट में कई बार तुम लोग देखा होगा, कई नाटक वगैरह देखते हो या मूवी वगैरह देखते हो, जो फीमेल्स होती हैं वो क्या करती हैं, ऐसे रात में ऐसे क्रीम ऐसे हाथ में देखा, ऐसे लगा लो करके चेहरे पे लगाया और सो गए। अब तुम लोग सोचते हैं रात में किसको बाहर जाना है, <laughs> ठीक है, रात में तो आप सोने जा रहे हो, अब क्या क्रीम की जरूरत है? तो क्रीम बेटा वो एक्चुअली होता क्या है, कुछ ऐसी लोग आमतौर पर लगाते हैं जैसे कि इसके, जिनकी स्किन थोड़ी ज़्यादा ड्राई होती है तो स्किन की रात भर में क्या है, नमी उड़ सी जाती है, दिक्कत होती है, तो वो लोग इस्तेमाल करते हैं। और कई बार डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करता है जिन लोगों को दिक्कत होती है, ठीक है ना। तो नाइट और मसाज क्रीम, तो ये नाइट क्रीम वही क्रीम है जो तुम लोगों ने अक्सर देखा होगा कि लोग रात में लगाते हैं, नाटकों में देखा होगा, नाटकों या मूवीज में लगाया और सो गए, ठीक है। तो नाइट क्रीम का क्या है, the preparation which are applied during night, जिसको कि नाइट में अप्लाई किया जाता है, night time and removed in the morning are called night cream. Morning जब होती है तो उसको हटा दिया जाता है। मसाज क्रीम ऑब्वियसली बात है, मसाज किया जाएगा, लेके थोड़ा सा रगड़ा जाएगा। The preparation which are gently applied and gently मतलब रगड़ रगड़ के नहीं, बहुत आराम आराम से मसाज करना, डेट इज कॉल्ड जेंटली, प्यार से। And rubbed on the, rubbed मतलब घसक जा रहा है, skin through the massage technique, massage technique के थ्रू जिसको लगाया जाता है। कई बार डॉक्टर ने कहता है कि इसे लगा के दो मिनट हल्के हाथों से मलना है, बोलता है डॉक्टर कई बार ऐसा, बस वही है massage cream. Are called massage cream, इसको हम लोग क्या कहते हैं, मसाज क्रीम कहते हैं। स्किन बिकम्स ड्राई। अब बात यह है कि इन दोनों का ही काम कहीं ना कहीं ड्राई स्किन, स्किन को ड्राई होने से रोकना है। तो अब सवाल यह है, ठीक है, कि स्किन ड्राई होती कैसे है, तभी तो इनकी सबकी जरूरत पड़ रही है ना। तो यहाँ पे एक तरह क्वेश्चन आ गया, skin become dry due to the following reason, या हम यहाँ क्वेश्चन डाल सकते हैं, how skin become dry, skin dry कैसे हो जाती है। तो समझो, व्हेन स्ट्रेटम कॉर्नियम, पड़ोसी का नाम नहीं है ये। <laughs> ये किसी के पड़ोसी का नाम नहीं है, ये स्किन की लेयर का नाम है, स्ट्रेटम कॉर्नियम सबसे ऊपर जो पाई जाती है, ठीक है। Stratum corneum is expose to low humidity, जहां पे नमी कम है। Excessive loss of water take place, पानी फिर क्या होता है हमारी बॉडी से निकल के बाहर आता है, which attribute to dryness, attribute मतलब जिसके कारण ड्राइनेस हो जाती है। When the lower layer of epidermis does not hydrate properly, अब एपिडर्मिस की तभी मैंने स्टार्टिंग में फर्स्ट चैप्टर में लेयर्स करवाई थी, ध्यान है इसीलिए करवाई थी। When the lower layer of epidermis, epidermis के नीचे की जो लेयर है डज नॉट हाइड्रेट प्रॉपरली, या नीचे से प्रॉपर पानी नहीं मिल पा रहा किसी वजह से, है ना, बॉडी में कुछ सिस्टम गड़बड़ हो गया हमारा। When the skin is in contact with soap और solution of detergent for long time, या कई बार साबुन में लंबे समय से हम लोग हाथ दे के रखे हुए हैं तो हमारे हाथ कैसे सूखे सूखे हो जाते हैं, देखो ना, साबुन में हाथ धो फिर हाथ में अगर क्रीम ना लगाओ तो रूखे से हो जाते हैं हाथ सूखने के बाद। तो ये तीन कंडीशन है। अब एक और क्रीम आती है हैंड एंड बॉडी क्रीम। अब ये क्या है, सब तो चाहे शरीर पे लगा रहे हैं, समझो अब क्या है। Due to exposure of skin, सबका अलग अलग कारण है। Due to exposure of skin to water, soap and detergent, हम लंबे समय तक, बहुत से लोग होते हैं लंबे समय तक पानी में हाथ दे रहे हैं, बर्तन धुल रहे हैं, कहीं काम करते हैं या अपने घर का ही काम कर रहे हैं, पानी में साब, आ, साबुन में, डिटर्जेंट में, मैनी टाइम्स अ डे, कई बार हम महीनों दिनों में ऐसा, महीनों में ऐसा होता है, त्यौहार वगैरह आते हैं, लंबे समय तक पानी में हाथ दिया हुआ है, साबुन में हाथ दिया हुआ है। Removal of lipids, lipids, lipid समझते हो ना, फैट, वो रिमूव होना शुरू हो जाता है and other secretion from the skin occur, skin के ऊपर से वो सब उतर जाता है, ठीक है। Cold and dry winds are responsible for chapping, एक कारण ये हो गया। और जो ठंडी और सूखी हवाएं जो सर्दियों में होता है उसकी वजह से चैपिंग, स्किन फट जाती है। Chapping occurs due to the loss of moisture from the skin. Skin फटती क्यों है? क्योंकि सारा के सारी नमी बाहर निकल जाती है, which is also associated with cracking, और फाइनली उसमें क्रैक्स भी पड़ जाते हैं फिर, ठीक है। Water is sufficient to treat, अब कह रहा है कि इन दो कारणों से तो चलो हो गया, पानी सफिशिएंट है, हम पानी पीते रहे, पानी बॉडी के ऊपर ऐसे लगा लें तो पानी पर्याप्त है तो treat the dryness of the skin, skin की ड्राइनेस को ठीक करने के लिए। लेकिन, लेकिन but evaporation of water takes place rapidly, जो एवोपरेशन हो रहा है बहुत तेजी से हो रहा है, हम जो पानी पी रहे हैं वो उतना तेजी से वहां पहुंच नहीं पा रहा है जितना तेजी से वहां से उड़ जा रहा है, ठीक है। Which again make the skin dry and no emollient effect is product, uh, produced, और इस प्रकार कोई भी इमोलिएंट इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं होता है। In case if hands are immersed in water for longer time then abnormal hydration take place. अब हम सोचे चलो पानी हाथों को पानी में डाल दें, देखें हाइड्रेट हो जाए हमारे, तो हाइड्रेट हो जाएंगे नो डाउट, <laughs> फूल भी जाएंगे वो फिर, ठीक है ना, तो वो गलत हो जाता है ना, जैसे पानी के अंदर हाथ डाल दो हाथ खाल अजीब सी हो जाती है। तो वही कह रहा है, तुमने सोचा in case if hands are immersed in water for longer time, पानी के अंदर डाल दिया लंबे समय तक, then abnormal hydration, proper hydration नहीं होगी, एबनॉर्मल हो जाएगी जो प्रॉपर नहीं होती है। This hydration will lead to swelling of the cells in stratum corneum, cell फूल जाते हैं, है ना, स्किन फूल जाती है, which ultimately result in rupturing of cell. और फाइनली फिर पानी भर जाता है सेल के अंदर, सेल फिर फूट जाते हैं। Hence hand and body creams are formulated with suitable emollient which not only make water available but ये जो है, समझना बात को, पीछे जो हमने पढ़ा था, अब समझा दो पहले यहां पर, जो हैंड और बॉडी क्रीम है are formulated with suitable emollient, इसके अंदर खास तरह का इमोलिएंट होता है which not only make water available, ये पानी भी अवेलेबल करवाता है, but also regulate the water take up by the cells of stratum corneum. साथ साथ में स्ट्रेटम कॉर्नियम के हमारे यहाँ पे जो बॉडी के ऊपर के सेल्स हैं उनको वाटर रेगुलेट भी करता है, कितना लेना है कितना नहीं लेना है। तो बेटा देखो, हैंड और बॉडी क्रीम पानी प्रोवाइड करवा रही है, ठीक है। और हम लोगों ने एक क्रीम देखी थी जो मैंने बता रहा था, मॉइस्चराइजिंग क्रीम, ये पानी प्रोवाइड नहीं करवाती है, ये पानी के लॉस को रोकती है, ध्यान रखना इस चीज का, ठीक है। ये पानी के लॉस को रोक रही है और हैंड और बॉडी क्रीम पानी को प्रोवाइड करवा रही है। आगे आते हैं, फिर एक आती है ऑल पर्पस क्रीम, सुना होगा तुमने सब, sports cream. All purpose cream में एक बहुत अच्छा उदाहरण दे दूं मैं, जैसे वीकोटर्मिक क्रीम भी आती है, चेहरे पे भी लगा लिया, शरीर पे भी लगा लिया, हाथों पे भी लगा लिया, चोट लग गई तो लगा लिया, है ना। आजकल एक बोरो प्लस भी आती है, तो कई सारे जो जिनके काम होते हैं तो वो ऑल पर्पस बन जाती है। This cream used by sports person and also by people who do outdoor activity. जो स्पोर्ट्स पर्सन है, कई बार देखा क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेट सबने देखा होगा, ऐसे खूब सारी क्रीम यहाँ यहाँ लगा लेते हैं, लगाते हैं, ठीक है, क्योंकि या कोई बंदा जो बाहर काम कर रहा है वो लगा लेगा। Hence they are called sports cream, इसीलिए इसको स्पोर्ट्स क्रीम भी कहते हैं। They are oily in nature but non greasy type, ये ऑयली होता है बट ग्रीसी नहीं होगा, ठीक है, चिपचिपाएगा नहीं। They provide protective film to skin, skin के ऊपर एक प्रोटेक्टिव परत बना लेगा। They make the rough surface to the skin smooth, they make the rough surfaces of the skin smooth. Skin की जो रफ सरफेस, खुरदरी सरफेस होती है, जो ड्राइनेस होने की वजह से हो जाती है, उसको स्मूथ कर देते हैं। क्लियर है? अब कब इसको लगाते हैं? When it is applied in more quantity, जब इसी को ऑल पर्पस क्रीम को ज्यादा क्वांटिटी में लगा देते हैं, मोर क्वांटिटी में, it act as nourishing agent, तो नरिश भी करती है, प्रोटेक्टिंग क्रीम भी हो जाती है to protect the skin from sunburn and night cream की तरह भी बन जाती है और क्लींजिंग क्रीम भी बन जाती है जब ज्यादा मात्रा में लगाते हैं। लेकिन जब कम क्वांटिटी में लगाते हैं तो ये हैंड क्रीम और फाउंडेशन क्रीम की तरह काम करती है। थोड़ा सा लगा लिया हैंड क्रीम, मॉइस्चराइजर कर दिया, ठीक है, बहुत ज्यादा मात्रा में लगाया तो इस तरह से बिहेव करती है ये। तो ऑल पर्पस क्रीम क्लियर है। आगे आते हैं, फॉर्मुलेशन ऑफ कंपोनेंट, क्या क्या चीजों का इस्तेमाल होता है एक क्रीम को बनाने के लिए। Antioxidant, TBST, ascorbic acid, base, white petroleum, lanolin, cholesterol, buffer का इस्तेमाल हो सकता है, citrate buffer, phosphate buffer, chelating agent, EDTA, citric acid का इस्तेमाल हो सकता है, emulsifying agent, detergent, cetostearyl alcohol का इस्तेमाल हो सकता है, ह्यूमेक्टेंट का इस्तेमाल हो सकता है, ग्लिसरीन, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल, ये सब बेटा पहले पढ़े हुए हैं ना, ये बस वही यहाँ लिख देने हैं। Permeation enhancer, ethanol, oleic acid, permeation enhancer क्या है, जो पेनेट्रेट करने में हेल्प करेगा। प्रिजर्वेटिव, अब ये तो याद ही होना चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। देन थिकनिंग एजेंट जो थोड़ा मोटा, उसको थोड़ा सी थिकनेस, थिक, थिकनेस प्रोवाइड करवाते हैं, cellulose, pectin, carbopol. Fragrance example lavender oil, rose oil और लेमन ऑयल, फ्रेगरेंस के लिए हम डाल देते हैं, ठीक है ना। तो ये कम से कम सात आठ दस जो है कंपोनेंट है जो इसके अंदर इस्तेमाल होते हैं, तो कई बार पूछ सकते हैं। तो कुछ एक स्टार्टिंग का एक का याद कर लो, सब में लगा देना, एक ही क्वेश्चन आएगा, चारों थोड़ा पूछ लेगा, एक ही आएगा ना एग्जाम में आएगा तो, ठीक है। तो थोड़ा दिमाग से काम लो। आगे आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ बेसिस, सेम, तब भी मैं थोड़ा सा यहाँ पर डाल दिया दोबारा से, same as ointment, hydrocarbon bases, absorption bases, emulsion bases और वाटर सॉल्युबल बेसिस, वही सेम, मैं रिपीट नहीं करूंगा। बेस टाइप, हाइड्रोकार्बन कैरेक्टरिस्टिक लिख दी यहाँ पर, insoluble in water, not water washable, anhydrous, will not absorb water, emollient, occlusive, greasy. अगर पहला लेक्चर पढ़ा है तो ये फटाक से हो जाएगा। यूज प्रोटेक्टेंट, इमोलिएंट, ठीक है। एग्जांपल क्या है, white petrolatum, white ointment, Vaseline. ये वाला पार्ट थोड़ा ज्यादा बेटर है, अगर पहला वाला बेटर समझ में ना लगाओ तो इसको याद कर लेंगे, ठीक है ना। बेस का टाइप, उसके क्या कैरेक्टर्स हैं, उसके क्या यूज हैं और उसके क्या एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब ये बेस बिल्कुल वही है, same, oil in water type, water in oil type, hydrocarbon bases, ठीक है। फिर ये आ गया water soluble bases. Water soluble क्या होता है, वॉशेबल होते हैं, इमोलिएंट इफेक्ट प्रोवाइड करवाएंगे, पॉलीइथाइलिन ग्लाइकॉल, पीईजी, याद आ गया, मैं रिपीट नहीं कर रहा इसको अब मैं। जिन बच्चों ने ये लेक्चर डायरेक्ट देख रहे हैं, प्लीज बेटा ऑइंटमेंट वाला लेक्चर देखें, वहां पे मैंने इसको डिटेल में बताया, ठीक है, इससे लेक्चर थोड़ा छोटा हो जाएगा। और वहां पे अगर याद हो गया है तो यहाँ पे इसे मत पढ़ें, वही वाला लिखना है यहाँ पर, ठीक है, तो छोड़ दें इसे फिर यहाँ पर, क्लियर है। Manufacturing process same as ointment, वहां पे अगर याद हो रही है तो छोड़ दो इसको, आगे बढ़ो, यहां से वीडियो को फॉरवर्ड कर दो अगर वो वाला याद है तो, सेम वही है, ठीक है। Trituration method use for finely divided insoluble powder particles और लिक्विड, ट्राइटुरेट करते हैं ना, पीसा बना पीसते हैं। Insoluble powder are added by geometric dilution, liquids are added by making a well in centre, मतलब पाउडर लेंगे और बीच में जैसे आटा, आटा जब मारते हैं बीच में कुआं जैसा बना देते हैं, तो एक वेल बना देंगे, उसके बीच में पानी डालेंगे और फिर मिक्स करेंगे। एयर पॉकेट फॉर्मेशन अवॉइड, हवा के गोले नहीं बनने देंगे। Mortar and pestle used when have large quantity, बड़ी क्वांटिटी होती है तो मोर्टार पेसल का इस्तेमाल होता है। Involve use of glass slab when small quantity, glass slab का इस्तेमाल करते हैं। वही सारी बातें हैं, अगर पढ़ा है पहला ऑइंटमेंट तो ये याद आ रहा होगा, स्किप कर दो फटाफट, भागो यहाँ से आगे जिन लोगों ने पढ़ लिया उसको, ठीक है, वापस से रिपीट करने की जरूरत नहीं है। मैं हल्का हल्का बता रहा हूँ बेटा यहाँ पे केवल। लेविगेशन, लेविगेशन क्या होता है, जो मैंने बताया था, इस तरीके से बार बार किसी को पानी को और पाउडर को लेकर के ऐसे बार बार ऐसे मिलाते हैं ना, इस तरीके से, फिर एक गाढ़ा गाढ़ा सा लेप जैसा बनता है, that is called levigation. Incorporation insoluble coarse particle, यहाँ पे कौन सा आ गया, कोर्स पार्टिकल को हम इनकॉर्पोरेट करते हैं, डालते हैं। Insoluble coarse powder is rubbed with molten base, base के साथ, और लिक्विड और सेमी सॉलिड बेस, बेस को और उसको मिला करके फिर हम लोग काफी देर तक उसे लेविगेट करते हैं, also known as wet grinding. Fusion method याद होगा क्या था, मेल्ट करते हैं हम लोग। The fusion method is followed when the drug and other solids are Soluble in ointment base. जब ऑइंटमेंट बेस में ये लोग सॉल्युबल होते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, the base is liquefied and soluble component are dissolved in the molten base. Base को लिक्विफाई करते हैं, याद करो हमने कहा था 70 डिग्री टेम्परेचर वाला बात जब पार्ट था, उसी तरीके से उसमें हम उसको मेल्ट कर लेंगे, पिघला लेंगे गर्म करके। The congeal mixture is then spatulated और ट्राइटुरेटेड to obtain a smooth texture. जो मिक्सचर कॉन्जील, जो मिक्सचर एक तैयार हो गया उसको ट्राइटुरेट करेंगे, खूब सारा हिलाएँगे, और मतलब वही सारी बातें उसको दो तीन पॉइंट मैंने यहाँ लिख दिए हैं, वही लिखना है लेकिन तुम्हें, ठीक है ना। Care is taken avoid the thermal degradation of the base और other components during the fusion process. Heat उतना नहीं करना है कि कोई डिग्रेड हो जाए, ठीक है ना, वही सारी चीजें हैं। यहाँ पर एक चीज एक्स्ट्रा है, ये मैकेनिकल एडिशन। मैकेनिकल एडिशन क्या है? Water removal creams, water removal cream, जो क्रीम पानी से रिमूव हो जाएँ, धुल जाएँ, तो water removal creams are basically hydrophilic type emulsion, तो ये हाइड्रोफिलिक होते हैं, ठीक है। A hydrophilic emulsifying agent is included in the aqueous phase in order to obtain stable oil in water dispersion, ठीक है, वही सारी चीजें हैं। Sodium lauryl sulphate is used in the preparation of hydrophilic ointment, clear है। तो sodium lauryl sulphate is used in the preparation of hydrophilic ointment में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अब बेटा इसमें एक चीज आती है एवोल्यूशन ऑफ क्रीम, ठीक है, एवोल्यूशन ऑफ क्रीम जो पार्ट आता है इसमें, ठीक है, इसके अंदर कैसे हम उसको जांचते हैं, हम उसका पीएच चेक करेंगे, एवोल्यूट करेंगे सही बनी कि नहीं बनी है, उसका स्किन पे लगा के देखेंगे इरिटेट तो नहीं कर रहा है, उसका दिखने में कैसे लग रही है, विस्कोसिटी में चेक करेंगे, इस कितना फैल रही है उसको चेक करेंगे, इसकी स्टेबिलिटी स्टडी करेंगे, रियोलॉजिकल स्टडी करेंगे, है ना, कि प्रेशर लगाने पे कितना पानी बन जाता है, कितना वापस से मोटा हो जाता है, थर्मल बिहेवियर देखेंगे, हीट लगने पे कितना पिघलता है, सपोनिफिकेशन वैल्यू और एसिड वैल्यू, तमाम चीजें हैं। तो इन सब चीज़ों को देख करके हम लोग क्या करते हैं, उसको इवैल्यूएट करते हैं। डिटेल में नहीं जा रहे हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें बेटा इंपॉर्टेंट है। इसके दो तरीके हैं, एक है बस इतना थोड़ा समझ लो और इसका एक एक पॉइंट याद कर लेना बस। इसको एक है इन वाइट्रो मेथड, मेथड की बात कर रहा हूं मैं, ये सब ऊपर ही मेथड है, लेकिन इन वाइट्रो मेथड और एक होता है इन वाइवो मेथड। एक क्या होता है इन वाइवो मेथड। तो इन इन वाइट्रो पता ही है, इन वाइट्रो जैसे टेस्ट ट्यूब बेबी होता है, सुना होगा, सुना होगा ना टेस्ट ट्यूब बेबी, मतलब अंडे को और स्पर्म को इंसान की बॉडी से बाहर ला करके ट्यूब के अंदर फर्टिलाइज कराते हैं। जो चीज जहाँ पर है वहाँ पर नहीं, अलग से आर्टिफिशियल कंडीशन में। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, स्किन के टुकड़े को काट लेते हैं। काटने का मतलब तरीका होता है उसका, ठीक है ना, वो बहुत अलग तरीके से होता है, इंसान की स्किन ही होती है, हल्का सा निकाल ली जाती है विद परमिशन, ठीक है ना, ऐसा नहीं किसी का भी काट लिया, ठीक है। तो उनकी स्किन के छोटे छोटे पैच लेकर के, तो इसलिए कहा गया इन वाइट्रो। अब वो स्किन इंसान से जुड़ी नहीं है, फिर हम उस स्किन के ऊपर क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं। तो यहाँ से हमें पता चलता है test are carried out to know the performance of the product, कि प्रोडक्ट कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या क्या चीजें देखते हैं, टेंसाइल स्ट्रेंथ टेस्टर है, हर्जेंस गैस बियरिंग इलेक्ट्रोडायनो को, अ, डायनोमीटर है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे डिस्क्राइब कर दे रहा हूँ, कोई भी एक याद कर लेना, ठीक है, इमरजेंसी के लिए अगर थोड़ा सा डीप क्वेश्चन आ गया तो उसमें लिखने के काबिल तुम्हें होना चाहिए। फिर वही, वही बात कह रहा हूँ मैं, ये पार्ट वो बच्चे छोड़ सकते हैं जिनको जस्ट पास होने से मतलब है, लेकिन मैं वही बात बोला मैंने, जैसे कि जो बच्चे 80 आउट ऑफ 80 चाह रहे हैं तो उनके लिए मैं कोई चीज़ मिस नहीं करना चाहता। तो टेंसाइल स्ट्रेंथ इन वाइट्रो पता चल गया, हम स्किन को एक्साइज, जो स्किन कट करके अलग से लेके आ गए हैं, उसको मशीन में रखेंगे और फिर उसके ऊपर चेक करेंगे। तो पहला क्या है, tensile strength tester. This method is useful for determining the tensile property of the excised stratum corneum of the skin. ठीक है ना, वो कितना मजबूत है जो स्किन एक्साइज करके लाए हैं। It provide the information on the water content present in stratum corneum, उसके अंदर कितना वाटर कंटेंट है, and also act as a screening device for moisturising ingredients. ठीक है, और साथ साथ में screening device for moisturising ingredient, जो इंग्रेडिएंट उसे मॉइस्चराइज करेंगे तो हमें फिर उसका एक आइडिया लगता है, ठीक है ना, कि उसमें कितना मॉइस्चर है और जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो कितना मॉइस्चर उसको देंगे। Then Huygens gas bearing electrodynamometer. This instrument is helpful in determining and monitoring the viscoelastic behavior of the skin. कितना इलास्टिसिटी है उसके अंदर और कितना विस्कस गाढ़ापन है। It also help in determine the effect on the skin by skin के ऊपर मेडिसिन के क्या इफेक्ट आ रहे हैं by passing it through the various treatment. उसके ऊपर कई सारे ट्रीटमेंट, ट्रीटमेंट करते हैं। It is used both in in vitro और इन वाइवो टेस्ट, ये दोनों में इस्तेमाल होता है। Occlusive potential of ingredients, ingredients का ऑक्लूसिव पोटेंशियल कितना है, स्किन के अंदर कितना ऑक्लूसिव पोटेंशियल दिखा रहे हैं। The occlusive potential of raw materials और ingredients used in formulation of skin cream are determined by knowing the water diffusion rate, पानी कितना डिफ्यूज कर रहा है स्किन के अंदर। Membrane used in this method can be stratum corneum, जो मेम्ब्रेन हम इस्तेमाल करेंगे चेक करने के लिए वो स्ट्रेटम कॉर्नियम होती है ऑफ नियोनेटल रैट, चूहे की, और आर्टिफिशियल मेम्ब्रेन या स्किन की तरह आर्टिफिशियल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है ना। लेकिन हाँ, हम लोग, अ, विद परमिशन स्किन अपना ह्यूमन स्किन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अदरवाइज यहाँ पे क्या है, रैट, जो रैट नियोनेटल एकदम जो पैदा हुआ बच्चा होता है उसकी स्किन पर ट्राई करते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं उसी से मिलता जुलता हमारा क्या स्किन का रहता है फंडा। Gravimetric analytical method, this method is helpful in establishing relationship between the water content present in stratum corneum and relative humidity. Humidity और वाटर कंटेंट, कितनी ह्यूमिडिटी पे कितना वाटर कंटेंट हमारे स्ट्रेटम कॉर्नियम में रहता है। Thermal analytical method, they are used in order to provide the information about the effect of temperature which causes changes in the stratum corneum, कि टेम्परेचर के इफेक्ट आने पे स्ट्रेटम कॉर्नियम पे क्या इफेक्ट आता है। इलेक्ट्रिकल मेथड, ठीक है, various electrical properties such as capacitance, impedance and dielectric constants are measured by electrical methods. भाई जो हमारे स्किन का पार्ट है उसके अंदर पानी होता है कुछ, उसके हिसाब से हम लोग कितना कि, उसकी इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टी क्या है, सच एज कैपेसिटेंस कितना है उसका, इंपिडेंस और dielectric constants are measured by electrical method. ठीक है ना, ये सब फिजिक्स के टर्म्स हैं बेटा। ठीक है, अगर याद है फिजिक्स के टर्म तो अच्छी बात है, अदरवाइज सिर्फ याद कर लो कि अब ये सब चीज़ें चेक कर लेते हैं हम लोग, इसे चेक करने से हमें जो फॉर्मुलेशन का एक आइडिया लगता है, ठीक है ना, प्रोडक्ट के बारे में। हम्म, ठीक है। अब in vivo skin remain attach to body, skin body से अटैच है इस समय अब, यानी कि हम डायरेक्ट इंसान के ऊपर लगाएँगे। अब in vivo methods are helpful in providing information on hydration और moisturisation process of the skin. Skin की जो हाइड्रेशन और मॉइस्चराइजेशन प्रोसेस है उससे, उसके बारे में हमें पता चलता है। यानी कि जैसे कि एक है transpirometry, this method helps in measuring trans epidermal water loss of the skin which help in providing information on moisturising potential. ठीक है ना, तो क्या कह रहा है, this method helps in measuring the trans epidermal water loss, कि ट्रांस एपिडर्मल वाटर लॉस कितना हो रहा है स्किन का, which help in providing information on moisturising potential, जो कि हमको क्या कर रहा है, प्रोडक्ट का मॉइस्चराइजिंग पोटेंशियल के बारे में हमें उससे आइडिया लगता है। Skin friction, damp, damp skin जिसके अंदर बहुत हल्का सा पानी हो, slightly wet, has high friction surface, उसका काफी खुदरापन होता है ना, तो काफी ज्यादा फ्रिक्शन सरफेस हाई होता है compare to wet and dry skin. Investigation of friction surface shows the relationship between the effect of hydration on stratum corneum and process of moisturization, कि हाइड्रेशन का इफेक्ट क्या है और किस तरीके से जो हमारी स्किन है वो क्या हो रही है, मॉइस्चराइज हो रही है। Frictional properties are also related to elastic nature of skin. ठीक है, फ्रिक्शनल प्रॉपर्टी जो है वो उसके इलास्टिक नेचर से भी जुड़ी हुई है and helps in evaluating the performance of product, और प्रोडक्ट के परफॉर्मेंस में भी हमको ये क्या करती है, हेल्प करवाती है। ठीक है, तो मतलब अल्टीमेटली क्या है, हम प्रोडक्ट लगाएँगे और ये तमाम जो चीजें हैं, आ, क्या कहते हैं स्किन की, उसको हम लोग क्या करते हैं, चेक करते हैं। Sensitivity test, these test are performed in order to measure the irritancy, sensitization potential and phototoxicity of the skin. ठीक है ना, कि उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करने पर वो स्किन कितना इरिटेट हो रही है, कितना सेंसिटाइज है, कितना फोटोटॉक्सिक है। तीन टाइप के हैं, हम लोग करते क्या है, 21 डे और 3 वीक्स। Cumulative irritancy patch test, patch लगाते हैं। कैसे लगाते हैं? In this test the test material is applied daily on the same site, एक ही जगह पे लगातार उसी क्रीम का पैच लेके लगा दिया है। फोर आर्म ऑफ 24 सब्जेक्ट, लगभग 24 लोग लेते हैं, उनके फोर आर्म पे यहाँ पे लगा देते हैं अंडर द ऑक्लूसिव टेप। जो ऑक्लूसिव टेप होती है उसमें पहले वो क्रीम लगाई और फिर लगा दिया। Then scores are recorded daily, फिर पर डे हम लोग ना स्कोर देखते हैं कि कितना क्या इफेक्ट आ रहा है। This test is carried out for 21 days, 21 दिन के लिए होता है, until irritation produced on the forearm. और या तो 21 दिन तक लगातार करेंगे या उससे पहले इरिटेशन आ गया तब तक करेंगे। हाँ, 10वें दिन इरिटेशन आया, 15वें दिन इरिटेशन आया। This irritation is not as a maximum score, जो इरिटेशन होता है उसको is noted as maximum score, जो इरिटेशन आ जाता है उसको मैक्सिमम स्कोर की तरह नोट कर लेते हैं। द स्कोर रेंज करती है फ्रॉम जीरो टू फोर। जो हम स्कोर देते हैं क्रीम को जब नोट करने के बाद कि क्या इफेक्ट आ रहा है, जीरो से लेकर चार तक देते हैं। Where zero score indicate no visible reaction, की किसी टाइप का कोई रिएक्शन नहीं है on typical erythema, redness of the skin due to dilation and congestion, जो स्किन की जो रेडनेस आ जाती है of capillaries. And four score indicate erythema, जो स्किन की एक कंडीशन है, खराब वाली कंडीशन है जिसमें ब्लड वेसल जो है ना लालपन सा आ जाता है, विद एडेमा सूजन है, एंड वेसिकुलर इरोजन, स्किन हल्की सी उछल भी गई है। अगर स्कोर फोर आया तो वो उसकी रिएक्शन बहुत बेकार है, और स्किन जीरो आया स्कोर तो मतलब वो क्रीम किसी टाइप का रिएक्शन नहीं करेगी। ठीक है, एक तो ट्वेंटी वन डे टेस्ट हो गया। दूसरा आता है Draize Shelanski repeat insult patch test. ठीक है, थोड़ा सा अजीब नाम है। This test is carried out on hundred individuals, ये जो टेस्ट है लगभग सौ लोगों पे किया जाता है, to measure the extent of sensitization and irritation, कि कितने सेंसिटिव स्किन है उस क्रीम के लिए, यानी वो क्रीम कितनी ज्यादा हानिकारक है एक तरह से यूँ समझ लें। ठीक है, caused by the product to the skin. The test material is repeatedly applied on the same side under occlusion for ten alternate days. एक दिन छोड़ के एक दिन, दस दिन तक लगाया जाता है, वही सेम उसी जगह पे लगाया जाएगा। After a gap of seven day, फिर एक सात दिन का गैप लेगा, test material is again applied to the new site, फिर टेस्ट मटेरियल को एक नई जगह पे लगाते हैं, ओनली फॉर ट्वेंटी फोर आवर, केवल चौबीस घंटे के लिए। द स्कोर्स आर रिकॉर्डेड, उसका स्कोर और ये सात दिन के बाद जो हमने चौबीस घंटे के लिए लगाया इसका स्कोर रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, after the removal of occlusive tape, जो टेप के अंदर दवा लगा के लगाया था हमने उसको हटा दिया जाता है। Then the score is again recorded after twenty four hour, फिर चौबीस घंटे के बाद फिर दोबारा से रिकॉर्ड किया जाता है, यानी कि वो दस दिन अल्टरनेट वाले और दोनों का स्कोर रिकॉर्ड किया जाता है। Score ranges from zero to four, यहाँ पे भी स्कोर क्या है, जीरो से फोर के बीच में रहता है। Where zero score indicate no visible reaction, की किसी टाइप का कोई रिएक्शन नहीं है और एरिथेमा नहीं है। फोर स्कोर इंडिकेट करता है erythema with oedema and vesicular erosion, कोई सेम कहानी है। एक लास्ट है यहाँ पर क्लिगमैन मैक्सिमाइजेशन टेस्ट। ठीक है, this test is used to measure sensitizing potential of the product when it comes in contact with the skin. Same चीज है, स्किन के साथ आने पर कितना ज्यादा सेंसिटिव है। ठीक है, the test material is applied on the site by using an occlusive tape, वही ऑक्लूसिव टेप में लगा करके चिपका दिया जाएगा फॉर ए पीरियड ऑफ फोर्टी एट आवर। ध्यान रखना, पहला वाला टेस्ट था ट्वेंटी वन डेज का, दूसरा वाला टेस्ट था ten alternate days then twenty four hour, और फिर यह है फोर्टी एट आवर का। Then the site is treated with sodium lauryl sulphate, फिर उस जगह को हम लोग सोडियम लॉराइल सल्फेट इस वाले केमिकल से क्या करते हैं, ट्रीट उस जगह पे लगा देंगे पैच हटाने के बाद। ठीक है, Solution on each exposure under occlusion. After a gap of 10 days the test material is again applied on the new site. फिर 10 दिन के बाद फिर से वो जो वही टेस्टिंग क्रीम थी उसको दूसरी जगह लगा देंगे। Under occlusion for a period of 48 hour, इस बार फिर से 48 आवर के लिए, which is then treated with solution of sodium lauryl sulphate. फिर से उसको सोडियम लॉराइल सल्फेट से ट्रीट करेंगे और फिर हम वही रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो बहुत छोटा होता है ये, 48 दिन फिर 10 दिन का गैप फिर 48 घंटे, मतलब 48 घंटे 10 दिन का गैप फिर 48 घंटे लगाते हैं, तो छोटे समय में ये कवर अप हो जाता है। ठीक है, तो तीन तरीके के टेस्ट हैं एक तरह से, मतलब सीधी सी बात है एवोल्यूशन टेस्ट है। अगर इसको नहीं भी पढ़ते हो तो भी चल जाएगा। स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी भी होती है, ऑप्टिकल माइक्रोस्कोपी और मैक्रो फोटोग्राफी की हेल्प से भी हम लोग क्या करते हैं, एवोल्यूशन करते हैं। तो एवोल्यूशन इन वाइट्रो भी हो गया और इन वीवो भी हो गया, और ऊपर के तीन जो सादा तरीके थे वो भी हो गया। तो कई तरीके से हम लोग क्रीम, ऑइंटमेंट, इन सबका क्या करते हैं, एवोल्यूशन करते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है, कोई भी एक या दो याद कर लोगे, इनकेस अगर कभी आ जाता है तो वो लिख पाओगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ओके, तो ये अपना लेक्चर जो क्रीम के ऊपर था ये खत्म हो जाता है, और इसका लिंक जो है पीडीएफ का वो मिल जाएगा लेक्चर के नीचे। ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल करें, और ऐप की हेल्प लेनी है तो ऐप की हेल्प लें, ढेर सारी प्रैक्टिस करें और बढ़िया स्कोर करें। पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.